आज हम सिंहासन बत्तीसी की दूसरी पुतली chitralekha की कथा सुनते हैं। एक दिन महाराजा विक्रमादित्य शिकार खेलने को गए। शिकार खेलते खेलते वे एक ऊँचे पर्वत पर जा पहुँचे। वहाँ पहुंचकर उन्होंने एक साधु को साधना में लीन पाया। पूरी श्रद्धा के साथ उसे प्रणाम करके वे वापस लौटने लगे। उन्होंने उसकी तपस्या में बाधा डालना ठीक न समझा। जैसे ही वापस जाने के लिए वे मुड़े, अचानक साधु ने पुकारा, सुनो राजा विक्रमादित्य, रुको। साधु की आवाज़ सुनकर राजा विक्रमादित्य रुक गए। साधु ने उनसे कहा, तुम्हारी शिष्टता से हम अत्यंत प्रसन्न हुए। लो, इस फल को ग्रहण करो। इसे खाने वाला पुत्रवान बनेगा, उसके तेजस्वी एवं यशस्वी पुत्र उत्पन्न होगा। तब उससे वह फल अपनी रानी को जाकर दे दिया। उसकी पत्नी ने वह फल बड़े चाव से स्वीकार कर लिया। राजा विक्रमादित्य अपनी पत्नी को बहुत चाहते थे, लेकिन उनकी पत्नी के नगर कोतवाल के साथ अवैध संबंध थे। नगर कोतवाल के घर यशस्वी पुत्र उत्पन्न हो गया। इसी इच्छा को अपने मन में संजो हुए राजा की पत्नी ने वह चमत्कारी फल नगर कोतवाल को दे दिया। नगर कोतवाल का प्रेम एक वैश्य से था। उसने अपने प्रेम के कारण वह फल उस वैश्य को दे दिया। वैश्य ने सोचा कि वह फल उसके किस काम का, यदि फल का सेवन करके उससे पुत्र रत्न की प्राप्ति होती भी है तो भी व्यर्थ है। उसका पुत्र आखिरकार वैश्य का पुत्र ही तो कहलाएगा। उसके मन में ही मन ही मन विचार किया कि ऐसा चमत्कारी फल खाने के अधिकारी महाराज विक्रमादित्य ही हो सकते हैं। उनके घर में पुत्र होगा तो यशस्वी राजा बनेगा। राजा विक्रमादित्य के पश्चात वह राज्य की देखरेख भलीभांति करेगा। यदि यही विचार कर वह वैश्य राजा के दरबार में उपस्थित हो गई और राजा को एकांत में ले जाकर उसके गुण राजा को बताकर वह फल उन्हें दे दिया। फल को देखकर राजा के विस्मय का कोई ठिकाना रहा न रहा। राजा ने वैश्य से पूछा, तुम्हें यह चमत्कारी फल कैसे प्राप्त हुआ? वैश्य ने राजा से कहा, महाराज, मुझे यह फल आपके नगर कोतवाल से प्राप्त हुआ है, क्योंकि वह कभी कभी मेरे पास मनोरंजन के उद्देश्य से आ जाता था। उसी ने मुझे यह भेंट स्वरूप प्रदान किया था। अब राजा को यह समझते देर लगी कि न देर नहीं लगी कि उसकी पत्नी के नगर कोतवाल के साथ अवैध संबंध है। वह अत्यंत दुखी हुआ। फिर भी सत्यता का पता लगाने हुए तो वह अपनी पत्नी के पास पहुँचा और उस फल के बारे में जानकारी लेने के लिए कहा, प्रिय, मैंने तुम्हें एक फल कुछ दिन पूर्व दिया था, जरा लाना, मैं तुम्हें अपने हाथों से उसे खिलाना चाहता हूँ। पत्नी ने नाटकीय मुद्रा में कहा, प्रिय, वह फल तो मैंने उसी दिन खा लिया था, भला आपके आज्ञा का पालन करने में इतना विलंब मैं कैसे कर सकती थी? तब यह कहा। राजा ने क्रोध में भरकर वह फल रानी के सामने कर रखते हुए कहा। रानी की हालत ऐसी थी कि काटो तो खून नहीं। दुष्चरित्रता के अपराध में पकड़े जाने के भय से वह गिरकर बेहोश हो गई। पत्नी की बेवफाई से दुखी होकर राजा वन को चले गए और वहाँ पहुंचकर अखंड साधना में लीन हो गए। जब देवराज इंद्र को इस बात का पता चला कि राजा विक्रमादित्य राजपाट त्याग कर वन में जाकर कठोर साधना में लगे हुए हैं, तो उन्होंने मन ही मन विचार किया।
प्रजा और देवताओं के प्रिय राजा विक्रमादित्य की अनुपस्थिति का लाभ उठाकर कोई भी राजा उनके देश में आक्रमण करके राज्य पर अधिकार कर सकता है। यही विचार करके राजा इंद्र ने अपना एक देव विक्रम के राज्य की रक्षा हेतु भेज दिया। इंद्र का भेजा भेजा हुआ देव चौबीसों घंटे नगर की पहरेदारी करता हुआ राजा विहीन राज्य की रक्षा करने लगा। बहुत समय के पश्चात जब विक्रम का मन तप से कुछ हटा तो उसने सोचा कि अपने राज्य की भी कुछ खबर सुध ले जानी चाहिए। अर्धरात्रि के समय वह अपने राज्य की सीमा में जैसे ही प्रविष्ट हुआ तो देवराज इंद्र के द्वारा भेजे गए देव ने उन्हें ललकारा तो कौन है? इधर बिना सोचे समझे वह मुझसे आगे लिए बिना कहाँ बढ़ा जा रहा है? मैं इस राज्य का राजा विक्रमादित्य हूँ, अपने राज्य को जाता हूँ तो कौन होता है मार्ग अवरुद्ध करने वाला? राजा विक्रमादित्य ने देव को एक और को धकेलते हुए कहा, मैं देवराज इंद्र का भेजा हुआ आज्ञा देव हूँ, इस राज्य की रखवाली करता हूँ। यदि तू इस राज्य का राजा विक्रमादित्य है तो पहले मुझसे द्वंद्व युद्ध कर, मुझे पराजित करके ही तू आगे बढ़ सकता है। अन्य कोई युक्ति ना देखकर राजा विक्रमादित्य ने देव की ललकार को स्वीकार कर लिया। कुछ देर के शक्ति परीक्षण के पश्चात विक्रमादित्य ने देव को द्वंद्व युद्ध में पराजित कर दिया। पराजित होकर देव ने कहा, मैं मान गया हूँ कि तू ही राजा विक्रमादित्य है। आज से मैं तेरे अधीन हुआ। अब मैं जाता हूँ, लेकिन जाने से पहले एक बात के लिए तुम्हें सावधान किए जा रहा हूँ कि एक बैरी तेरा यहाँ भी आ पहुँचा है। वह तेरा पिछले जन्म का दुश्मन है। वह एक योगी है और सिद्धि कर रहा है। क्योंकि वह तेरे पहले जन्म का दुश्मन है, अतः तुम्हें मौत के घाट उतारने का कार्यक्रम बना रहा है। यदि तूने उसे समाप्त कर दिया तो अनेक वर्षों तक प्रजापालक बनकर राज्य करेगा। योगी का अता पता बताकर देव ने जाने की अनुमति ली। कुछ दिनों बाद उसके दरबार में एक योगी उपस्थित हुआ। उसने राजा को एक अद्भुत फल प्रदान किया। उस फल के अंदर से एक बहुमूल्य लाल निकला। राजा ने पुरस्कार देने की इच्छा प्रकट करते हुए कहा, योगी राज, मैं तुम्हें, तुमसे अत्यंत प्रसन्न हूँ। कहिए मैं तुम्हें क्या पुरस्कार दूँ? मैं तुम्हारी क्या सेवा करूँ? योगी ने राजा की बात सुनकर कहा, महाराज, यदि आपके मन मुझे कुछ देने का ही बन रहा है तो मेरे साथ चलकर मेरी सहायता करो। राजा योगी को वचन दे चुका था, इसलिए उसने अपने वचन की सत्यता को प्रमाणित करने के लिए वह उस योगी के साथ चल दिया। एक शमशान में पहुंचकर उस योगी ने राजा से कहा, देखो, इस शमशान में उस वृक्ष जो मुर्दा उल्टा लटका हुआ है, उसका नाम बेताल है। मैं जो सिद्धि कर रहा हूँ उसमें मुझे बेताल की आवश्यकता पड़ेगी। आप मुझे वह लाकर देने की कृपा करें। राजा शमशान भूमि में वृक्ष के नीचे जा पहुँचा और उल्टे लटके हुए बेताल को उतार कर कंधे पर लाद कर ले चला। रास्ते में बेताल उसे कथा सुनाने लगा। राजा विक्रम को असावधान पाकर वह उसके कंधे से उतरकर उड़ा और फिर से उसी वृक्ष पर जाकर उल्टा लटक गया। राजा विक्रमादित्य ने बेताल को चौबीस बार वृक्ष नीचे उतारा। चौबीसवीं चौबीस सौ बार बेताल उसे बातों के जाल में उलझाकर उससे मुक्त होता रहा। पच्चीसवीं बार जब राजा उसे लेकर चला तो बेताल ने कहा, सुनो विक्रम, जिस योगी के लिए तुम मुझे ले जाना चाहते हो वह धूर्त एवं कपटी है। वह तंत्र साधना की सिद्धि कर रहा है। आज उसकी साधना का अंतिम दिन है।
जब तू मुझे वहाँ लेकर जाएगा तो वह तुझे देवी के चरणों में सिर झुकाने के लिए कहेगा। जब तू सिर झुकाएगा तो वह तलवार से तेरी गर्दन काटकर देवी माँ के चरणों में तेरी बलि चढ़ा देगा। क्योंकि सिद्धि के लिए राजा की बलि की आवश्यकता है। अतः जो ही तेरी बलि चढ़ेगी उसकी सिद्धि पूरी हो जाएगी। बैताल के इस कथन से राजा को देवराज इंद्र के आज्ञा देव के कथन की याद हो आई। उसने बेताल का धन्यवाद अदा किया और उस दुष्ट योगी को मौत के घाट उतारने में सहयोग की बात कही। बेताल के शरीर को लादे हुए वह तांत्रिक योगी के सामने जा पहुँचा। राजा को देखकर योगी बहुत प्रसन्न हुआ। उसने कहा, राजन, हमारी साधना अंतिम चरणों में है, अर्थात अब पूर्ण होने वाली है। अतः आप प्रसन्न होकर देवी माँ के प्रति सिर झुकाकर अपनी श्रद्धा व्यक्त करो, ताकि हम दोनों को माँ का आशीर्वाद एवं दर्शनों का सौभाग्य प्राप्त हो सके। यह सुनकर राजा ने योगी से कहा, मैं एक चक्रवर्ती राजा हूँ योगी राज। आज तक सभी ने मेरे सम्मुख सिर झुकाया है। मुझे किसी के सम्मुख सिर झुकाने का अवसर ही नहीं मिला कि मैं यह कार्य सीख पाता। यदि ऐसा करना आवश्यक है तो पहले आप मुझे सिर झुकाकर दिखाइए, फिर मैं आपका अनुकरण करने का प्रयास करूँगा। जैसे ही तांत्रिक योगी ने अपना सिर झुकाकर देवी के सम्मुख श्रद्धा प्रकट करने का ढंग बताया, वैसे ही विक्रम ने अपनी तलवार के एक ही वार से योगी का शीश काटकर देवी के चरणों में चढ़ा दिया। बलि पाने से देवी प्रसन्न होकर प्रकट हुई। राजा को आशीर्वाद देते हुए उसने कहा, मैं तुम्हें तुम्हारी सुरक्षा हेतु दो विशेष सेवक प्रदान करती हूँ। दोनों बेताल हैं। ये हर वक्त तुम्हारे साथ रहेंगे, तुम्हारे स्मरण करते ही उपस्थित हो जाया करेंगे। देवी का आशीर्वाद पाकर राजा अपने महल को लौट आया। यह कथा सुनाकर दूसरी पुतली भी अपने स्थान पर पहुँच गई। राजा भोज उस दिन भी उसी सिंहासन पर बैठने का विचार त्याग कर अपने शयन कक्ष की ओर लौट आया। तीसरे दिन तीसरी पुतली ने उसका रास्ता रोककर कहा, हे राजन, मैं इस सिंहासन की तीसरी पुतली हूँ। मेरा नाम चंद्रकला है। मैं यह बात तुम्हें स्पष्ट रूप से बताना चाहती हूँ कि हठ करना तुम्हारे हित में नहीं होगा, अतः तुम हठ त्याग दो। यदि तुम महाराजा विक्रमादित्य जैसे न्याय करने में समर्थ हो तो अवश्य में भी सिंहासन पर बैठ सकते हो। इसके लिए मैं तुम्हें महाराज विक्रमादित्य की एक कथा सुनाती हूँ। यह कहकर पुतली चंद्रकला ने कथा सुनानी प्रारंभ की।